गुड इवनिंग स्टूडेंट्स हालांकि कैंडिडेट की, अल्टरनेट की, प्राइमरी की, सुपर की, ये सारा कुछ मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ। uh, तो मैं फिर भी इसे आज चाह रहा हूँ कि ये सारे टॉपिक्स हम थोड़ा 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 और हाईलाइट करूँ, थोड़ा सा और एक्सप्लेन करूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानिए की क्या होता है। It might be any of the attribute और the field from the table. तो कोई टेबल का जो फील्ड होता है, जो ये एट्रीब्यूट है ना, एट्रीब्यूट होता है, आधार, पैन है ना, driving licence number, enrolment number, student name, इसी को ही हम की कह सकते हैं। And basic use of any key is to uniquely identify the tuples. और इस की का क्या प्रयोग होता है, की का क्या यूज है भाई? जो टेबल है, टेबल का जो फील्ड होगा, जो एट्रीब्यूट होगा, उसे ही हम की कहेंगे। और जिसकी सहायता से हम उस टेबल के जो प्रत्येक टपल हैं उनको यूनिकली आइडेंटिफाई कर पाएँ। जैसे देख सकते हैं यहाँ पर राम नामक व्यक्ति है, रायपुर का, 32 ईयर ओल्ड है। राम नामक एक और टपल है, एक रो और है जिसमें देखो राम है, रायपुर है, तो सेम है, दोनों ही टपल में डेटा जो है वो सेम है, बट दोनों अलग है। ये मैं कैसे मानूं, ये मैं कैसे जानूं? तो रोल नंबर क्या होता है, अगर हम क्लास की बात करें, प्रत्येक स्टूडेंट का रोल नंबर अलग अलग होता है। तो देखिए इस राम का roll number might be one double zero हो, सुमन का वन वन जीरो वन हो, और ये जो राम है उसका वन जीरो थ्री है। तो देखिए रोल नंबर एक ऐसा फील्ड है, यहाँ पर एक ऐसा एट्रीब्यूट है जिससे हम इन दोनों स्टूडेंट के बीच में डिफरेंशिएशन कर सकते हैं। वो दोनों अलग हैं, हम यह कह सकते हैं, या हम कहें हम दोनों स्टूडेंट को यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। किससे? इस रोल नंबर फील्ड के आधार पर। तो इस फील्ड को हम कह सकते हैं ये एक की है, की का काम करेगा। क्यों? क्योंकि हम प्रत्येक टपल को यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। उसी तरीके से देखिए प्रत्येक स्टूडेंट का ईमेल आईडी अलग अलग होता है, तो ईमेल आईडी से भी हम यूनिकली एक एक स्टूडेंट को, इंडिविजुअल स्टूडेंट को डिफरेंशिएट कर सकते हैं, उन्हें यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सेम आधार कार्ड नंबर से भी हम स्टूडेंट्स को यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। In the same fashion PAN card number से भी कर सकते हैं, और उसी तरीके से ड्राइविंग लाइसेंस नंबर से भी कर सकते हैं, और सिमिलरली एनरोलमेंट नंबर से भी हम प्रत्येक टपल को, प्रत्येक स्टूडेंट को यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। क्यों? ड्राइविंग लाइसेंस नंबर तो अलग होगा ही होगा, पैन कार्ड नंबर तो एक एक स्टूडेंट का अलग होगा ही होगा, आधार कार्ड नंबर भी अलग होगा ही होगा। तो ये सारे जितने जो फील्ड्स हैं, जो एट्रीब्यूट्स हैं, उन्हें हम की कहेंगे। अब कैंडिडेट की, तो कैंडिडेट की इस टेबल में देखिए आप, वो सारे field, roll number, enrolment number, email ID, Aadhaar card number, PAN number, driving licence number, तो ये सारे वे फील्ड हैं जिनसे हम प्रत्येक टपल को, प्रत्येक रिकॉर्ड को, प्रत्येक स्टूडेंट को यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो किसी टेबल में मौजूद वो फील्ड्स या वो एट्रीब्यूट्स जिनसे हम प्रत्येक टपल को यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, प्रत्येक स्टूडेंट को हम यूनिकली, प्रत्येक रिकॉर्ड को हम यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकें, उन्हें कैंडिडेट की कहेंगे। तो रोल नंबर एक कैंडिडेट की होगा, एनरोलमेंट नंबर एक कैंडिडेट की होगा, ईमेल आईडी एक कैंडिडेट की कहलाएगा, आधार वाला जो फील्ड है यहाँ पर वो कैंडिडेट की कहलाएगा, PAN field, driving licence field, ये सारे कैंडिडेट कीज कहलाएंगे। तो देखिए एक चीज़ और बताया था आप लोगों को, क्या प्राइमरी की, प्राइमरी की यूनिक होता है और उसकी वैल्यू नल नहीं होना चाहिए। तो प्रत्येक टेबल में क्या होता है, एक प्राइमरी की बनाया जाता है। सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट की जो उस पर्टिकुलर एंटिटी से रिलेटेड हो उस फील्ड को प्राइमरी की बनाया जाता है। तो मान लीजिए अगर इतने, अगर इस टेबल में मैं रोल नंबर को प्राइमरी की बनाऊं तो उसका ज़रूरी शर्त ये है, एक तो प्राइमरी की यदि मैं जिस एट्रीब्यूट को, जिस फील्ड को बनाऊं उसकी वैल्यू जो है पूरे टेबल में यूनिक होना चाहिए और उसे हम खाली नहीं छोड़ सकते। मतलब रोल नंबर हमें प्रत्येक स्टूडेंट का यहाँ पर एंटर करना ही होगा और प्रत्येक स्टूडेंट का रोल नंबर भी अलग-अलग होने चाहिए। तो यदि मैं इस टेबल में रोल नंबर को यदि मैं प्राइमरी की डिक्लेयर कर दूं तो बाकी जितने जो कैंडिडेट कीज़ बच गए हैं उन्हें अल्टरनेट कीज़ कहे जाएंगे। एक बार और बता दूं, in above all attributes any field will be chosen as primary key. Suppose roll field, then rest of the field और attribute will be known as alternate keys. तो भाई जितने कैंडिडेट की होंगे उसमें से किसी एक को प्राइमरी की बनाया जाएगा, तो उसको छोड़ करके जितने बचे हुए जो फील्ड्स होंगे, जो एट्रीब्यूट्स होंगे, उन्हें अल्टरनेट कीज कहे जाएंगे। तो प्राइमरी की है ना, एक ऐसा की, एक ऐसा फील्ड या एक ऐसा एट्रीब्यूट जिसकी वैल्यू पूरे टेबल में यूनिक हो और उसकी वैल्यू नल ना हो, उस एट्रीब्यूट को, उस फील्ड को प्राइमरी की बनाया जा सकता है। What is super key? देखिए, candidate key is a minimal attribute to identify the tuple like roll field in the above table. तो कैंडिडेट की क्या होता है, एक सबसे छोटा एक हम कह सकते हैं एक एट्रीब्यूट अथवा फील्ड जिससे हम यूनिकली आइडेंटिफाई कर पाए किसी भी इंडिविजुअल टपल को या रिकॉर्ड को, वो कैंडिडेट की कहलाता है। And suppose with the roll field we are using और adding another field to uniquely identify the tuple, then this will be known as super key. और मान लो इस रोल जो कि एक कैंडिडेट की है उसके साथ में किसी अदर एट्रीब्यूट को या अदर फील्ड को मैं जोड़ करके अगर मैं किसी टपल को यूनिकली आइडेंटिफाई करूं तो वो कहलाएगा सुपर की। तो देखिए रोल एक इस टेबल में एक कैंडिडेट की है, उसके साथ में मैं नेम फील्ड को लेकर के यदि मैं किसी रिकॉर्ड को, किसी टपल को यूनिकली आइडेंटिफाई करूँ तो ये सुपर की कहलाएगा। मतलब एक कैंडिडेट की के साथ में यदि किसी और एट्रीब्यूट को यदि हम जोड़ करके यूनिकली आइडेंटिफाई करें किसी रिकॉर्ड को, किसी टपल को, तो वह सेट ऑफ की जो है सुपर की कहलाएगा। रोल नंबर एक कैंडिडेट की है, उसके साथ में नेम एक और फील्ड हम ऐड कर देते हैं। तो अगर मैं कहूँ उस स्टूडेंट को रिकॉर्ड को दिखाइए जिसका रोल नंबर एक हज़ार हो और उसका नाम सुनील हो, तो भाई हम दो फील्ड को ले करके किसी स्टूडेंट के रिकॉर्ड को हम फैच करने की कोशिश कर रहे हैं, उसे एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये दोनों फील्ड का जो सेट है वो सुपर की कहलाएगा। उसी तरीके से रोल और एज दो एट्रीब्यूट, ये भी सुपर की बन सकता है, हम कह सकते हैं। उसी तरीके से रोल और मोबाइल फील्ड को मिला दें, वो भी सुपर की बन जाएगा। उसी तरीके से रोल मोबाइल एज फील्ड को मिला दें, वो भी सुपर की कहलाएगा। उसी तरीके से रोल नेम ईमेल मोबाइल, ये भी सुपर की हो सकता है। लेकिन एक ध्यान देने देने योग्य बात क्या है, in super key minimum one attribute must be candidate key. अगर मैं सुपर की बनाऊं, अगर इतने को सुपर की कहता हूं, तो इसमें से कम से कम एक जो एट्रीब्यूट है, एक जो फील्ड है, वो कैंडिडेट की होना चाहिए, है ना। तो अगर मैं इस सुपर की के सेट में बात करूं, रोल एक कैंडिडेट की है। अगर इसमें मैं बात करूं तो रोल एक कैंडिडेट की है, रोल और मोबाइल दोनों कैंडिडेट की है, है ना, क्योंकि हम यूनिकली दोनों की सहायता से एक एक स्टूडेंट के रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अगर इस सुपर की के सेट में कहूँ तो रोल एक कैंडिडेट की है, मोबाइल एक कैंडिडेट की है, एज कैंडिडेट की नहीं है। क्यों? क्योंकि कई स्टूडेंट के जो एज हैं वो सेम हो सकते हैं, लेकिन मोबाइल नंबर यूनिक होगा प्रत्येक स्टूडेंट का, रोल नंबर यूनिक होगा, तो ये कैंडिडेट की है। और अगर मैं यहाँ बात करूँ रोल एक कैंडिडेट की है, क्यों? क्योंकि प्रत्येक स्टूडेंट का रोल नंबर यूनिक होगा। नेम कैंडिडेट की नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि एक क्लास में कई स्टूडेंट के नाम सेम हो सकते हैं, तो this is this will not be going to your candidate key. Email ID ये तो यूनिक होता ही होता है, तो ईमेल आईडी भी आपका कैंडिडेट की हो सकता है या है, है ही कहें। मोबाइल नंबर भी कैंडिडेट की है यहाँ पर। तो रूल यह कहता है कि जो आप सुपर की बनाते हो उसमें से कम से कम एक जो एट्रीब्यूट होना चाहिए, एक जो फील्ड होना चाहिए, वो एक आपका कैंडिडेट होना चाहिए। लेकिन देखिए यहाँ पर नेम और एज, ये दोनों दोनों को अगर मैं सुपर की कहूँ तो बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि नेम एक कैंडिडेट की नहीं है, एज भी एक कैंडिडेट की नहीं है। क्यों? क्योंकि एक क्लास में कई स्टूडेंट के नाम सेम हो सकते हैं, तो भैया it is not Right now the candidate key. In the same way age, कई स्टूडेंट के एज सेम हो सकते हैं, तो ये भी कैंडिडेट की नहीं है, तो इन दोनों के सेट को हम सुपर की नहीं कहेंगे। तो इतना बात आप लोग शायद समझ में आया होगा आज इस वाले क्लास में। एक बार और रिपीट करूं, अ, ये टेबल है, ठीक है, और इस टेबल में की किसे कहेंगे हम लोग भाई, वो एट्रीब्यूट या फील्ड जिससे हम लोग टपल को यूनिकली आइडेंटिफाई करें, की कहलाता है। अब कैंडिडेट की किसको कहेंगे भाई हम लोग, वो सारे एट्रीब्यूट जिससे एक एक स्टूडेंट को यूनिकली हम आइडेंटिफाई कर पाएँ, उसको हम लोग कैंडिडेट की कहेंगे। रोल से कर सकते हैं ना भाई एक एक स्टूडेंट को यूनिकली आइडेंटिफाई, तो ये कैंडिडेट की होगा। ईमेल आईडी से भी, आधार कार्ड से, पैन से, ड्राइविंग लाइसेंस, एनरोलमेंट नंबर, इन सबसे हम यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं एक एक स्टूडेंट को, तो ये सारा कैंडिडेट की है। और उसी कैंडिडेट की में यदि एक को मैं प्राइमरी की बना देता हूं तो बच गए जितने कैंडिडेट की उसको अल्टरनेट की कहेंगे। प्राइमरी की किसे कहते हैं? अ, ऐसा फील्ड या एट्रीब्यूट जिसकी वैल्यू पूरे कॉल, अ, पूरे टेबल में यूनिक हो और उसकी वैल्यू खाली ना हो, उसे प्राइमरी की बनाया जाता है या कहा जाता है। और, अ, सेट ऑफ एट्रीब्यूट्स जिसमें एक कैंडिडेट की हो, अ, उस सेट ऑफ एट्रीब्यूट को हम लोग सुपर की कहते हैं। और सुपर की में एक जो मिनिमम कम से कम एक जो की होना चाहिए वो कैंडिडेट की होना चाहिए। तो की के बारे में थोड़ा सा मैं आप लोगों को, अ, थोड़ा और स्मूदिंग और फिनिशिंग करना चाह रहा था, तो उस पर्पज़ से इस वीडियो को मैंने बनाया है। So this is the end of lecture number 32। Thank you very much.